मसकार दोस्तों मैं विक्रम और आप सबको बताने जा रहा हूँ आज अमरित खात के बारे में और यह कहां पर आपको लेना है और कहां यह मिलेगी अगर आप चैनल में नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा विडियो को लाइक कर दिजेगा और बेल आइकन प्रे स्ट्रॉंग खाद है और बहुत ही अच्छी खाद है आप पिछले एक साल से यूज कर रहें और इसकी बहुत अच्छी रिजल्ट है और बहुत ही कम दिनों में यह खाद तयार हो जाती है तो आप सब को कहां लेनी है और कहां मिलेगी यह मैं वीडियो में सारी चीजी बता रहती है कम से कम यह दो दिन आप रख करके तिसे दिन इसे आप रामसर डाल सकते हैं जैसे कि मैंने वीडियो बता रहे थे हैं और बहुत ही अच्छी खाद है तो आप यह खाद हमारे नरसरी आसालाता में आप यह आकर ले सकते हैं यह सुबा मॉर्निंग छे से खुली रहत रहते हैं और आप इसे यूज करके देखिए आप खुद रिजल्ट देखिएगा इसकी बहुत ही खास खासियत है इसमें अब बहुत ही अच्छी रिजल्ट है क्योंकि मेरे हमारे नरसरी में आप आईए विजिट कर यह यह मॉर्निंग 6 से खुली रहती है आसलाता नरसरी म आईए और यहां पर देखिए कितनी अच्छी यहां पर फल सब्जी वेजिटेवल्स आपको लगा हुआ दिखेगी जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में बताए थी मल्टी लेयर वला उसमें आप देखे थे कद्दू कितनी अच्छी ग्रोथ हुई थी करेले कितनी अच्छ ग्रोथ हुई है अब मिर्ची में सारे हां तो देख रहे हैं यह अम्रित जल का देखिए कमाल कितनी अच्छी ग्रोथ हुई आप मिर्चे देख रहे हैं मिर्चे की साइज कितनी लंबी साइज हुई है और कितनी अच्छी हुई है और सारे पोधे आप देखिए कितनी अच सकते हैं जड में डाल सकते हैं आप चाहें उस तरह डाल सकते हैं मात्र यह 10 रुपय करके लीटर करके लेटर मिलती है आप एक लिटर ले जाएंगे और इसे दो लिटर बनाए अपने घर में और आपने तिरेस garden, home garden, kitchen garden यह किसी भी तरह का garden हो आप उसमें अराम से डालिए, बेजिजग डालिए इसका कोई भी reaction नहीं है, कोई भी हानी नहीं करती है अगर आप इसे थोड़ा ज़्यादा भी देते हैं तो कोई हानी नहीं करती है तो लगाएं इसे जरूर डाले अपने गार्डन में